नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने इस YouTube channel study exam की में। और इस वीडियो के माध्यम से हम आपको बताने वाले हैं मध्य प्रदेश के अंदर जो नगर पालिकाएँ हैं, जो नगर निगम हैं, नगर परिषद हैं, यहाँ पर वैकेंसी निकल कर आ रही हैं। और कौन कौन सी वैकेंसी है, क्या क्या जो कौन कौन सी ऐसी नगर पालिका परिषद हैं जहाँ नगर पालिका निगम है जहाँ पर वैकेंसी निकल कर आ रही है। तो यहाँ पर बताते हैं आपको कि स्टेनोग्राफर की वैकेंसी आपको देखने को मिल रही है, सहायक ग्रेड थ्री की वैकेंसी देखने को मिल रही है और शीघ्र लेखक की वैकेंसी यहाँ पर देखने को मिल रही है। तो ये जो वैकेंसी है सबसे पहले आपको बता देते हैं कहाँ कहाँ पर निकली हुई है। तो ये ग्वालियर नगर निगम में निकली हुई वैकेंसी है। इसके अलावा ग्वालियर में बता दें कौन कौन से पद निकले हुए हैं, तो स्टेनोग्राफर के एक पद निकला हुआ है, ठीक है ना। इसके साथ साथ आपको बता दें इसके अलावा सारी योग्यता और एज लिमिट भी सब बताने वाले हैं, आपको सारे डिटेल बताने वाले हैं। ये ग्रुप फोर के अंतर्गत आई हुई वैकेंसी है, एक चीज़ अच्छे से आपको बता दें ताकि आप किसी प्रकार से मिसगाइड ना हो। लेकिन हम एक सीरीज चला रहे हैं जिसके अंतर्गत हम बता रहे हैं कि कौन से डिपार्टमेंट ऐसे हैं जहाँ पर आपको कौन कौन सी सुविधाएँ मिलने वाली हैं, कैसा वहाँ पर वर्क स्टाइल है, वर्क कल्चर है। इसके पहले हमने सामान्य प्रशासन विभाग की लिए जो सहायक ग्रेड थ्री स्टेनोग्राफर शीघ्र लेखक की डाली थी वो विभाग कैसा है उसके बारे में हमने यहाँ पर वर्क प्रोफाइल के बारे में बताया था, आपको आई बटन में जाकर मिल जाएगा और साथ ही साथ आपको डिस्क्रिप्शन पर मिल जाएगा, वो वीडियो जरूर देखिएगा, आपको सारी जानकारी मिलेगी। ऐसी और भी वीडियो आने वाली है, लेकिन इस वीडियो के माध्यम से आपको जो बताने वाले हैं वो देख लीजिए। यहाँ पर आपको बुरहानपुर नगर पालिका निगम में सहायक ग्रेड तीन के बारह पद देखने को मिल रहे हैं। ये इसलिए बता रहे हैं आपको हर एक के बारे में ताकि आपको पता रहे कि आपको आपके नज़दीकी जो जिला है आपका, ठीक है, वो मिलने में आसानी रहे, ताकि आप प्रेफरेंस में अगर डालें और आप चाहते हैं कि आपको ऐसा काम है कि आपका कोई आप कोचिंग पढ़ाने वाले हैं, कोई टीचर है, चाहे इसके अलावा आपकी खेती भी है वगैरह, या फिर आप कहीं व्यवसाय करते हैं और इस प्रकार की जॉब जो होती है ना ये वहीं के वहीं भी मिल जाती है, ठीक है। तो एक अच्छा अपॉर्चुनिटी मिलती है आपको आपके इलाके में ही और आप पूरा जीवन भर आप आपके ही नगर निगम में काट सकते हैं। ऐसे बहुत सारे जो है आपको देखने को मिलने वाले हैं, आप खुद भी जाकर पता कर सकते हैं नज़दीकी अपने नगर पालिका निगम में। उद्यान पर्यवेक्षक की यहाँ पर एक पद देखने को मिल रहा है, सहायक राजस्व निरीक्षक जो एआरआई होता है, इसमें भी आपको, ठीक है ना, इनके लिए क्या क्या आपकी योग्यता होती है तो हम एआरआई से स्टार्ट करते हैं। बाकी सहायक ग्रेड थ्री के लिए हमने पहले ही बताया था, सीपीसीटी ट्वेल्थ पास मांगते हैं, साथ ही साथ आपको एक बार सी कंप्यूटर डिप्लोमा चाहिए। जिनके पास उच्च श्रेणी का डिग्री या डिप्लोमा होता है कंप्यूटर में उनको आपको P G D C D C नहीं लगता एक साल का डिप्लोमा। एआरआई के लिए बता दें बारहवीं पास मांगा जाता है, कंप्यूटर प्रचालन की दक्षता आपको होनी चाहिए साथ ही साथ, ठीक है। और उप स्वच्छता पर्यवेक्षक में आपको ट्वेल्थ पास मांगा गया है। जितनी भी जगह पर नगर पालिका निगम निकली हुई है, ठीक है ना, इनका आपको पहले हम पूरा पूरा ये दिखा दे रहे हैं कि एलिजिबिलिटी क्या क्या है और कहाँ कहाँ कितनी निकली हुई है। तीन पद निकले हुए हैं यहाँ पर, ठीक है ना। हर जगह एलिजिबिलिटी का क्राइटेरिया सेम है, अलग से कुछ नहीं है। उप स्वच्छता पर्यवेक्षक यहाँ पर तीन पद है, बारहवीं पास मांगा गया है। इनके आपको पोस्ट कोड रखना है याद। अब जिस अगला अगर बुरहानपुर के बाद हमने पहले आपको कुछ कौन सा बताया था बुरहानपुर, इसके बाद जब रतलाम की बारी आई यहाँ पे एक सौ छियासी पोस्ट कोड याद रखिएगा। एआरआई के लिए पाँच पद निकले हुए हैं, ठीक है ना। कंप्यूटर प्रचालन की दक्षता बारहवीं पास वही, ठीक है ना। सहायक ग्रेड थ्री की यहाँ पर सिंगरौली में निकली हुई वैकेंसी है, दस पद आपको टोटल देखने को मिल रहे हैं, एक सौ सत्तासी पोस्ट कोड है, एक सौ अट्ठासी पोस्ट कोड राजस्व निरीक्षक सहायक राजस्व निरीक्षक का ये अपडेटेड पोस्ट कोड है, ध्यान रखिएगा। हमारी स्टडी एग्जाम की जो टेलीग्राम चैनल है वहाँ पर डली हुई है अपडेटेड पोस्ट कोड, उसको ही आप देखिएगा और वहीं से आप ध्यान रखिएगा, पोस्ट कोड डालना ही पड़ेगा क्योंकि आप जो फॉर्म भरेंगे ग्रुप फोर का, ठीक है ना। इसमें आप बता दें स्टेनोग्राफर का भी एक पद है सहायक ग्रेड थ्री, जो सॉरी आपका स्टेनोग्राफर तीन का, ठीक है ना। इनका हम आपको ये पूरा का पूरा कहाँ कहाँ निकली हुई इकट्ठा एक साथ बता देते हैं, ठीक है। सहायक ग्रेड थ्री जो शीघ्र लेखक होता है उसमें सौ वर्ड पर मिनट की स्पीड से गति मांगते, आपका जो स्टेनो का जो सर्टिफिकेट I T I से करके रखते हैं वो मांगते हैं। राजस्व निरीक्षक का बता दिया, उद्यान पर्यवेक्षक का बता दिया हमने। उद्यान पर्यवेक्षक में क्या होता है, आपको बारहवीं बायो से मांगना, कृषि से आपने बारहवीं करके रखी हो, ध्यान रखिएगा, बारहवीं कृषि से करके रखी हुई तो वो उसके लिए एलिजिबल रहेंगे। स्टेनोग्राफर तीन के लिए हमने सौ वर्ड पर मिनट का बता दिया आपको, सहायक ग्रेड थ्री के लिए सारी जानकारी दे दी, कहाँ कहाँ इकट्ठी निकली हुई है वो इकट्ठा बता देते हैं, साथ ही साथ इसका वर्क वर्क प्रोफाइल बता। तो देख लीजिए आप सीधा लाइन से देख लीजिए, नगर पालिका निगम छिंदवाड़ा में निकली हुई है, नगर पालिका निगम ग्वालियर में निकली हुई, ठीक है। इसके अलावा आपको बताते हैं बुरहानपुर में निकली हुई वैकेंसी है, ठीक है, बुरहानपुर में भी आपको देखने को मिल रही है, ठीक है। इसमें आपको सारे पद देखने को मिल रहे हैं, उद्यान पर्यवेक्षक, सहायक ग्रेड थ्री और उपसक्ता पर्यवेक्षक, साथ ही साथ रतलाम जो नगर पालिका निगम है वहाँ पर भी आपको देखने को मिल रही है, सिंगरौली नगर पालिका निगम में देखने को मिल रही है, भोपाल नगर पालिका निगम में भी शीघ्र लेखक सहायक ग्रेड तीन के टोटल तिरतालीस और बारह पद आपको सामने दिख रहे होंगे आपकी स्क्रीन पर, ठीक है ना। कटनी नगर पालिका निगम में भी निकली हुई, खंडवा नगर पालिका निगम में निकली हुई, देवास नगर पालिका निगम में निकली हुई वैकेंसी है। देवास के अलावा रीवा में, ठीक है ना, सतना में आप आप वीडियो में बरकरार रहिए, आपको पूरा बता रहा हूँ कैसा काम रहता है यहाँ पर। ग्वालियर नगर पालिका निगम, सतना नगर पालिका निगम में इस प्रकार से इतने प्रकार की जो यहाँ पर नगर पालिका निगम में पूरी की पूरी वैकेंसी आपको देखने को मिल रही है। अब बताता हूँ मैं आपको नगर पालिकाओं में क्या काम होता है, कैसे काम क्या क्या किया जाता है, ठीक है ना। तो अगर बात करें हम नगर पालिका निगमों में तो ये इसका जो आपका ट्रेजरी से आपका कुछ हिस्सा आता है, कुछ हिस्सा आपको वहीं के जो स्थानीय संपरीक्षा से आ जाता है, आपका जो स्थानीय जो स्कार होता है वहाँ से भी कुछ पैसा आपका पेमेंट का जुड़ करके आता है, ठीक है। पेमेंट में कोई दिक्कत नहीं आती, आप ये मत समझिए, पेमेंट आपको बराबर टाइम पे मिलती है, कोई भी दिक्कत नहीं आती। हम यहाँ पर आपको पहले विशेषता बताने वाले हैं नगर पालिका निगमों में, आपको आपके स्थानीय इलाके में अगर आप इनमें से कहीं भी जो हमने इतने सारे जगहें बताई हुई हैं या यहाँ यहाँ पर जो रिक्वायरमेंट निकली हुई है, और आप अपने सहायक ग्रेड थ्री के लिए, चाहे स्टेनोग्राफर के लिए, चाहे उद्यान पर्यवेक्षक के लिए, चाहे ए आर आई के लिए, चाहे उप स्वच्छता पर्यवेक्षक के लिए आप अगर एलिजिबल हैं और अगर आप चाहते हैं कि आप इस काम के अलावा और भी काम कर सकें जॉब के अलावा, तो ये जो जगहें होती है बहुत शानदार होती है, क्योंकि इसमें जो है आप इन नगर पालिका निगमों में अगर आप करते हैं और आपका सिलेक्शन हो जाता है, अच्छे नंबर होते हैं, तो आप अपने आजीवन वहीं पर आप काट सकते हैं, कोई भी दिक्कत नहीं आती। और इनमें प्रमो आप प्रमोशन के साथ साथ आपको इनमें जो ट्रांसफ़र है वो भी हो जाता है। आप आसपास और भी कहीं हैं तो आप अपने नज़दीक भी पहुँच सकते हैं, ये बात ध्यान रखिएगा। अगर आप मान लो बुरहानपुर में अगर आप सेलेक्ट हो गए मान लो, तो आप रतलाम में भी करा सकते हैं, तीन साल बाद भोपाल में भी करा सकते हैं, जहाँ पर भी आपको पहले नंबर पर रखा है वहाँ पर आप पहुँच सकते हैं, ठीक है ना। और यहाँ पर ट्रेजरी, इसके बाद हमने आपको बताया कि आपको नज़दीक इलाके मिल जाता है, ये तो उसका फ़ायदा है ही। साथ ही साथ कुछ चीज़ें होती हैं, अच्छा इसमें का वर्कलोड भी नहीं होता। एक चीज़ बता दूँ आपको, वर्कलोड वर्कलोड बिल्कुल भी नहीं होता कि वर्कलोड इसमें कहीं कुछ है, बहुत ही कम यहाँ पर वर्कलोड इसमें देखने को मिलता है। आपको बता दें सहायक जो नगर पालिका निगम होती है, नगर परिषद अगर मिल जाता है तो इसमें आपको बता दें कि वहाँ तो कुछ लोड होता ही नहीं, छोटे छोटे चीज़ें, छोटे छोटे जो है जगह होती है। लेकिन आपको इसमें बता दें इंपॉर्टेंट चीज़ कि आपको यहाँ पर दबाव झेलना पड़ता है सहायक ग्रेड थ्री के लिए भी और भी जो जगहें होती हैं। सहायक ग्रेड थ्री को स्पेशल क्योंकि वो सहायक ही रहता है, तो इसमें आपको बता दें स्पष्ट रूप से क्योंकि इसमें कई सारे काम भी करने पड़ते हैं। ऑफिस में आपको एल डी सी के रूप में तो छोटे बाबू के रूप में जाना ही जाता है, आपको डीजल डलवाने के लिए पहुँचाया जा सकता है, चाहिए डीजल डलवा दीजिए, जो आपका सीएम होता है, ठीक है ना, जो नगर पालिका में बैठता है, ठीक है ना, जो एम पी पी एस से सेलेक्टेड होता है, जाओ, ठीक है ना। इसमें एक चीज़ बता दें, यहाँ पर आपको आपको काम के साथ माल भी मिलता है। जी हाँ दोस्तों, आपको काम के साथ माल का भी यहाँ पर देखने को मिलता है, ठीक है। और साथ ही साथ बता दें कि क्यों सहायक ग्रेड थ्री के लिए, क्योंकि ये पूरा फाइल वाइल ये सब इनके द्वारा ही आगे पीछे होती है, है ना। और जो सहायक ग्रेड थ्री होते हैं इनके ऊपर एक बड़ा बाबू और होता है, तो पूरी की पूरी चैन वैन समझ लीजिए, अब आप समझ लीजिए आपके हिसाब से, ठीक है। वैसा कुछ रहता है यहाँ पर, सब जाता है, सबको मिलता है पूरा, मतलब अच्छा फ़ायदा मिलता है, टेंशन की बात नहीं रहती अलग से भी, मतलब ठीक है। और मैं और आप बता दें हम आपको कि स्टेनोटाइपिस्ट वगैरह और शीघ्र लेखक के लिए तो शीघ्र लेखक, स्टेनोटाइपिस्ट, शीघ्र लेखक थ्री में तो अच्छी पैसे पेमेंट भी होती है। हाँ, लेकिन मैं बता रहा था आपको दबाव किस प्रकार से, तो यहाँ पर जो होता है ना, जो वार्ड पार्षद जो बनते हैं और जो जीत के आते हैं, जो जो आपका मेयर होते हैं, उनका जो है, उनके छोटे मोटे जो छोटेरे फुटेरे छुटेरे जो रहते हैं, वो आपके ऊपर कहीं ना कहीं कुछ कुछ कामों के लिए थोड़ा थोड़ा जो है उनका सुनना पड़ता है। तो ये बात बिल्कुल बनी है, ये हम कैंडिडेट जो भी हैं सिलेक्टेड, उनके द्वारा ये सब जानकारी जो है मतलब कहीं ना कहीं से हमको पता लगी हुई है। तो हमारे जो भी सिलेक्टेड हैं व्यक्ति, और उनके द्वारा यहाँ हमको कई सारी जानकारी जो है शेयर करी गई है। और आपने हमारे पुराने वीडियो भी देखे होंगे जो कि अच्छी अच्छी जानकारी देते हैं हम, ठीक है। तो ये जानकारी, हाँ, तो इसको प्रेफरेंस में आप रख सकते हैं कि नहीं, प्रेफरेंस में रखेंगे नहीं तो बिल्कुल रखिए, कोई दिक्कत नहीं है। इतना कोई खास इसमें प्रेशर वगैरह कुछ रहता नहीं है कि राजनीतिक प्रेशर कुछ ऐसा कुछ नहीं रहता, पर फिर भी यह है कि उन लोगों को सबको सुनना पड़ता है। और ये बता दें कि आप इसको प्रेफरेंस में रख सकते हैं, लेकिन हमारी राय ये है कि आप प्रेफरेंस में इसको ना रखें अभी फ़िलहाल, आप अच्छा पढ़ने में हैं तो आप प्रेफरेंस में रखिए। जो हमने आपको इसके पहले जो वीडियो बनाई थी वहाँ पर हमने कुछ बताया था, डाटा एंट्री ऑपरेटर जो हिंदी इंग्लिश दोनों टाइपिंग वाले पास है, तो उनको पहले डाटा एंट्री रखना चाहिए, अगर वो काम से नहीं खिंचवाते हैं तो। वो हमने पुरानी वीडियो में सब बताया हमने। साथ ही साथ हम आपको एक चीज़ बता दें कि आपका जो विशेष रूप से आपको जो है विभाग रखना है, आपको विभाग रखना है, ठीक है ना, नगर पालिका नहीं रखना है, आपको विभागों को रखना है पहले, जिसमें हमने सामान्य प्रशासन विभाग की वीडियो के लिए हमने बनाई दी है। इसके बाद हम विंध्याचल के बारे में बताएंगे, सतपुड़ा और भी जो अलग अलग विभाग डिपार्टमेंट होते हैं कृषि के लिए, और भी कई प्रकार के जो हमारे चिकित्सा विश्वविद्यालय हैं, उन सब के बारे में हम कवरेज बताने वाले हैं आपको। लेकिन अब ज़्यादातर आपको पहले प्रेफरेंस में आपको विभागों को रखना है। पूरी वीडियो कवर होने के बाद हम प्रेफरेंस भी बनाएंगे, चार पाँच छः वीडियो आने वाली है, जरूर देखिएगा। अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं करा सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो पर आपको लाइक करना है। साथ ही साथ आप बता दें तैयारी ग्रुप फोर की कर रहे हैं और अभी तक आपने टेस्ट सीरीज नहीं लगाई तो परीक्षा प्रो का आपको सब्सक्रिप्शन लेना चाहिए। तीन सौ रुपये में आपको अवेलेबल हो रहा है, तीन सौ रुपये जो कि आगे परीक्षा फीस से भी बहुत कम है। सारे टेस्ट मिल जा रहा है व्यापम के अंदर के जितने भी हैं। आपको करना यह है एस ई के कोड, एस ई के फिफ्टी कोड का यूज़ करना है, S E K, S E K fifty code का आपको यूज़ करना है। आपको सारे प्रकार के जो एम पी के जितने भी टेस्ट हैं वो एक ही प्राइस तीन सौ रुपये में सारे अवेलेबल हो रहे हैं। आबकारी, वन रक्षा, फॉरेस्ट, जेल प्रहरी और एमपी पुलिस आने वाला जो भी है, इसमें डिफेंस, रेलवेज, एसएससी के सारे एग्जाम भी मिलने वाले आने वाले एक साल के लिए है। तीन सौ रुपये में एस ई के फिफ्टी कोड का यूज़ करने पर मिल रहा है। आप परीक्षा ऐप डाउनलोड करिए तो, और साथ ही साथ आप मॉक टेस्ट बाकायदा सबके हर एक के लिए मॉक टेस्ट भी अवेलेबल है, ग्रुप फोर के लिए भी अवेलेबल है, Steno ग्रुप फोर सहायक ग्रेड थ्री जो है उसके लिए भी वहाँ पर मॉक टेस्ट अवेलेबल है। पूरा सौ नंबर के पूरा पैटर्न के हिसाब से, लेटेस्ट पैटर्न के हिसाब से वहाँ डाला हुआ है, तो आप उसको जाके देखिए।
अगर आपको अच्छा लगेगा तो आप इस, इसको परचेस कीजिए, ठीक है ना। एस सी के फिफ्टी कोड को आप जरूर ध्यान रखिएगा। और इस वीडियो में इतना ही। हमारे द्वारा जो दी गई जानकारी इसमें आपको एक चीज़ बताते हैं, ग्रुप फोर के बारे में हमने आपको पूरा नोटिफिकेशन पहले ही सब बता दिया है, तो और समझ समझ लीजिए जो नए हैं इस व्यक्ति को, जो इस वीडियो को नए देख रहे हैं, तो इसका जो आपका फॉर्म है वो कब से भरा रहे हैं, तो छः मार्च से फॉर्म भरा रहे हैं, पच्चीस बीस मार्च तक इसके फॉर्म भराएंगे, बीस मार्च के बाद नहीं भराएंगे। और इसका पैसे आपको पाँच सौ साठ रुपये और तीन सौ बीस रुपये लगने वाले हैं। S C S T O B C में तीन सौ बीस और एस सी सॉरी जनरल में आपको पाँच सौ साठ रुपये लगने वाले हैं। इसका पेपर जो है जुलाई में होने वाला है, पहले अगस्त में निर्धारित था, अब जुलाई में कर दिया है, ध्यान रखिएगा। जुलाई दो जुलाई से इसके पेपर जो है फॉर्म फॉर्म भरना स्टार्ट हो जाएंगे। इसकी एज लिमिट की बात करें तो हम अठारह से चालीस एज लिमिट इसकी रहती है, ठीक है ना, अठारह से चालीस आपकी एज लिमिट रहती है। बाकी एस टी एस सी में पाँच साल का, ओ बी सी में तीन साल का और महिलाओं में पचास साल तक, मतलब इस तरह से चलता है, नॉर्मली चालीस तक रहता है। तो यही जानकारी थी। बाकी आप हमारे चैनल पर बने रहिए, ऐसी जानकारी आपको मिलती रहेगी। Thank you हमें देखने के लिए इतनी देर।